हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग केक लेके आई हूँ लाइट वाला केक। ये काफ़ी लोगों ने देखा भी होगा शायद बट मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया है तो मैंने आपके साथ ये शेयर किया है। तो इसके लिए मैंने ले लिया है प्रिंसटाइन का रेड वेलवेट प्रेमिक्स उसमें मैंने डाला है ऑयल उसके बाद मैंने उसमें वाटर डाल के अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। स्मूथ सा आपको बैटर बनाना है। बैटर में कैसा आ, आ, रखती हूँ वो आपको पता ही है तो आप देख सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छा रेड वेलवेट केक बनने वाला है, काफ़ी टेस्टी लगता है, काफ़ी लोग ने खाया होगा। और जो है इसका कॉस्ट जो है थोड़ा सा नॉर्मल केक से हाई रहता है। तो बस मेरे पास छोटा टिन मोल्ड नहीं था तो मैंने अपने टिफ़िन वाले जो बॉक्स होते हैं उसमें ऑयलिंग करके और उसमें मैंने डाल दिया बटर पेपर और उसमें मैंने डाल दिया इसको पूरा अपना जो भी मैंने बैटर बनाया वो मैंने डाल के और इसको अच्छे से मैंने कर लिया बेक। और आप हाँ याद से इसको टैप ज़रूर करें जिसमें जो एयर बबल्स होते हैं वो आपके निकल जाएँगे। तो मेरे पास कोई अवन, कोई ओटीजी नहीं है तो मैं अपना हीटर में ही बेक करती हूँ, हीटर या गैस में। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा राइज़ हुआ है, काफ़ी अच्छा सॉफ्ट बना था। और बस इसको मैंने ठंडा कर लिया है। ठंडा करने के बाद इसकी जो साइड है उसको मैंने नाइफ़ से जो है उसको निकाल के और उसको मैंने डीमोल्ड कर लिया। तो फ्रेंड सॉरी मैं इधर कम से कम आठ दिन से मैंने कोई पोस्ट नहीं करी है तो उसके लिए सॉरी एक्चुअली मैं अपने घर थी नहीं, मैं बाहर गई हुई थी तो इस वजह से मैं वीडियो नहीं पोस्ट कर पाई। और ये वीडियो भी मेरा पुराना है तो मेरे पास कुछ था नहीं तो मैंने सोचा चलो मैं ये अपलोड नहीं किया था तो मैंने सोचा यही अपलोड कर देती हूँ, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए थे इस वजह से। तो मैंने टॉप की लेयर हटा दी है, जो डोंग शेप में होती है। अब इसको हम कर लेंगे थ्री थ्री लेयर में आराम से हो जाएगा। आप चाहो अगर टॉल बनाना है तो फोर लेयर में भी आप इसको कट कर सकते हो, बट मैंने जो है ये थ्री लेयर में ही जो है कट किया था। तो अच्छे से इसके तीन लेयर आपको कट कर लेने हैं। आप चाहो तो थ्रेड से भी कर सकते हो, नाइफ़ से भी कर सकते हो। तो इसको मैंने कर लिया। अब इसमें एक्चुअली नॉर्मल फ्रॉस्टिंग नहीं होती है, इसमें होती है चीज़ की फ्रॉस्टिंग। तो मैंने चीज़ लिया था तो उसको मैंने मेज़र करके डाला था। तो मैंने अपनी विंग मशीन ली, उसको मैंने जितना भी उसका वेट था प्लेट का उसको टेयर कर दिया। उसके बाद मैंने इसमें लिया है लगभग I think sixty gram sixty gram cheese लिया है। हाँ, मैंने सिक्सटी ग्राम चीज़ लिया है। और जो है इसको हम मेज़र करके ही लेंगे क्योंकि वो थोड़ा टेस्ट का वैल्यू मतलब रहता है इस वजह से। फिर मैंने इसको कर लिया है जो है ग्राइंड मिक्सचर जार में डाला और उसमें उसको हल्का सा जो है स्मूथ बनाने के लिए एक चम्मच जितना मैंने दूध डाला और इसको अच्छे से कर दिया ग्राइंड। ग्राइंड करने के बाद ये हम जो चीनी होती है, थोड़ा सा ये मीठा कम था तो मैंने इसमें चीनी डाल के इसको अच्छे से कर लिया स्मूथ, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर जो हम लेयरिंग करेंगे हम उसमें यही डालेंगे, ठीक है। आप इस जो ये रेड वेलवेट केक होता है ये काफ़ी टाइप से बनता है, बट मैंने जिस टाइप से बनाया है मैंने उस टाइप से आपके साथ शेयर किया है। इसमें जो है काफ़ी लोग जो है चीज़ जो क्रीम होता है उसमें मिक्स करके भी लोग यूज़ करते हैं, बट मैंने उसमें शुगर भी डाला है क्योंकि जिनको केक चाहिए था उनको थोड़ा सा मीठा चाहिए था, तो इस वजह से, और कोई बात नहीं है, ठीक है। तो मैंने उसमें फिर डाल दिया अपना व्हिपिंग क्रीम। व्हिपिंग क्रीम डाल के अच्छे से कर देना है मिक्स, क्योंकि बहुत ही थोड़ा बैटर था, थोड़ा छोटा सा केक था, इसलिए काफ़ी थोड़ा सा मैंने जो है ये क्रीम बना के तैयार किया है। ये काफ़ी पुराना वीडियो है मेरे पास, देखिए तब टर्न टेबल नहीं था, ठीक है। तो मैंने जो है डाल दिया है इसमें, सॉरी मैंने प्लेट में ले लिया है अपना स्पॉन्ज, नीचे लगा दिया था क्रीम। अब इसमें हम डाल, इसको अच्छे से शुगर सिरप से सोक कर देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे अपनी क्रीम। देखिए थोड़ी सी लिक्विड ही हो गई है, बट कोई बात नहीं, ये अभी हम फ्रिज में रखेंगे तो सेट हो जाएगी क्योंकि गर्मी बहुत है, ठीक है। तो बस इसको जो है किचन में वैसे भी ज़्यादा गर्मी रहती है, इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। अब इसके ऊपर हम डालेंगे वाइट चॉकलेट कंपाउंड का को ग्रेट करके डालेंगे, ठीक है। तो आपको जितना चाहिए आप उतना डाल सकते हो, कम ज़्यादा वो आपकी चॉइस है। बस इसको हमने डाल दिया। अब इसके बाद जैसे हम अपनी नॉर्मल लेयरिंग करते हैं तो वैसे ही हम अपनी लेयरिंग कर देंगे केक की। देखिए ये मैं सेकंड लेयर डाल रही हूँ इसमें। बस मैंने उसके बाद जो है ऊपर से लास्ट लेयर रख दी है, ठीक है। अब इसके बाद हम कर देंगे इसकी सोकिंग। सोकिंग करने के बाद हम कर देंगे आइसिंग। आइसिंग में हम जो है उसी वो क्रीम लिक्विड ही थी थोड़ी सी, तो उस क्रीम में थोड़ा सा और मैंने वो वाली क्रीम मिला ली है जो अपनी नॉर्मल व्हिपिंग क्रीम होती है, उससे हम इसको अच्छे से आइसिंग करके और इसकी इसको रख देंगे फ्रिज में। तो देखिए मेरी आइसिंग हो गई है। अब इसको हमने रख दिया था फ्रिज में। फ्रिज में रखने के बाद अब इसकी फ़ाइनल आइसिंग करने से पहले हम इसमें लगाएंगे लाइटिंग। तो ये जो हमारी फेरी लाइट आती है मार्केट में, आपको चालीस पचास साठ रुपए की आराम से मिल जाएगी, एरिया वाइज मिलती है। मुझे I think fifty या सिक्सटी रुपीज़ की मिली थी।
तो बस इसको मैंने डबल, क्योंकि काफ़ी लंबी थी, केक मेरा छोटा था, तो इसको डबल करके और मैंने उसमें जो है राउंड करके लगा दिया है। सॉरी कैमरा ऑफ हो गया था तो इस वजह से मैं दिखा नहीं पाई, बट नॉर्मल है, ऐसे राउंड राउंड करके आप इसको सेट कर सकते हो, ठीक है। अब आप देखिए मैं जला रही हूँ तो काफ़ी अच्छा अच्छा सा लग रहा है। अब इसमें हम कर देंगे फाइनल आइसिंग। फाइनल आइसिंग आप ऐसे करिए, बहुत ज़्यादा मतलब थिक लेयर मत करिए, थोड़ी सी थिन लेयर ही रखिए। तो उससे क्या होगा, आपकी लाइटिंग जब अंदर जलेगी तो वो दिखेगी आराम से। ऐसे आप बहुत ज़्यादा थिक लेयर करते हो तो आपकी लाइटिंग दिखेगी नहीं। और इस केक में मुझे फिनिशिंग करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी, तो I think आपको भी हो सकती है, बट मे भी ना हो, ऐसा भी हो सकता है। बट मेरे साथ जो हुआ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो काफ़ी पेशेंस के साथ आप ये बनाइएगा, तो काफ़ी अच्छा लुक आया था बनने के बाद। तो आप देख सकते हो मैंने ये टॉप का सरफेस इसका अच्छे से स्मूथ करना है मुझे, मतलब जब तक स्मूथ ना हो जाए आप अच्छे से उसको क्लीन करते रहिए, हो जाता है अच्छे से। और प्लीज़ अगर चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा एंड शेयर करिएगा। तो ये रहा, देखिए मैं लाइट ऑफ करके आपको दिखा रही हूँ, आराम से लाइटिंग दिख रही है। अब टॉप पे मैंने लगा दिया है पर्ल वाला बॉर्डर, उसके बाद मैंने ऐसे रोजेट बना दिया है, छोटे छोटे हार्ट्स बना दिए हैं। अब साइड में थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा था तो उससे मैंने साइड में भी नीचे पर्ल वाला बॉर्डर लगा दिया और छोटे छोटे से हार्ट्स बना दिए। अब इसमें लाइटिंग लगी हुई इस वजह से ज़्यादा क्लियर नहीं है। अब आप इसका फाइनल लुक जो है देख सकते हो। केक कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching, bye bye.